एक प्यार का नगमा है मौजो की रवारी है जिन्दगी और कुछ भी नदी तेरी मेरी नहारी है तो प्यार का नहवा है कुछ पातर खोना है कुछ खोकर पाना है जीवन का अदुब दूब आनार जाना है बोपन के जीवन से एक उचराई है जिन्दगी और कुछ भी नदी तेरी मेरी नहारी है कुछ पातर का नहवा है तो पातर का नहारी है हलो गाइस वल्कम तीव यूटीब चैनल यूफनी दिसस मी जदिन पावार और यग काने लेके आया हूं एक प्यार का नगमा है अभी सवनमपुरी का कली एक नहा गाना है बहुत ही खुपसूरत गाना है तो आर इस गाने को करेंगे प्रफॉमेंस मैं दे चुका हूं और अब मैं बताऊँगा कि इस गाने की कोड्स क्या होंगे स्ट्रमिंग बैटन क्या होगा गाने की लीड भी हम लोग कवर करेंगे इस पे तो अचलिए टाइम बेस नहीं करते हैं शुरू करते हैं गाना एफ मेजर के स्केल पर है और गाने मुझे कोड्स यूज हूँ है वो है एफ मेजर मढ़ेर ए माइनर ए शार्प मेजर सी मेजर आप यह भी ब्लेए गर सकते हैं यहां पर भी ब्लेए कर सकते हैं लेकिन मैं रिकमेंड कर mudar ह una यहां पर ही ब्लेए करwriter चूकि यहां पर अच्छा साउंड कर रहे है इसके लाबह एक जगह गाना स्केल से बाहर जाता है जहां पर डी शाप नोट लगाए तो वहां पर हम लोग जी शाप मीजर भी यूज़ करेंगे सरफ एक यही कोड़ जो F की फामिले से बाहर का है जी शाप मीजर और इसके रावा आप गाने में फिंगर पिकिंग भी यूज़ कर सकते हैं और प्लकिंग भी यूज़ कर सकते हैं और स्रुविंग पैटन भी यूज़ कर सकते हैं यह पले कर दिखाए जाता हूं इसमें मैं क्या कर रहा हूं, यह जो तीन स्रिंग्स हैं, B, G and D, सिर्फ इन तीन स्रिंग्स को प्ले कर रहा हूं, आप चाहिए दूसमें बेस भी आइड दर सकते हैं, E या फिर A, लेकिन इन तीन स्रिंग्स पे ज्यादा प्रेशर डालना है, प्लक, चक, चक कर दें, तुरंत प्लक करना है, दो प्लक और दो चक, चक कर दें, टैप कर दें या आपर, तुरंत स्रिंग्स को प्लक करना है, F मेजर एक प्यार का नगमा है, A पर A माइनर, जिन्देगी पर, C मेजर, उसके बाद, A शाप मेजर, वापस C मेजर, इसके बाद, लीड प्ले हुए है, ये लीड है, B string, 10th fret, 10th fret, उसके बाद, B string, 8th fret, 10-8, उसके बाद, G string, 9th fret, उसके बाद, G string, 10th fret, उसके बाद, B string, 10th fret, उसके बाद, 10th से 11th fret, उसके बाद, B string, 11th fret, उसके बाद, B string, 10th fret, 8th fret, B string, उसके बाद, 8th fret, 10th fret, उसके बाद, 10th fret, उसके बाद, B string, 13th fret, उसके बाद, E string, 13th fret, उसके बाद, 10th fret, E string, 12th fret, B string, 13th fret, उसके बाद, 13th fret, उसके बाद, 13th fret, 13th fret, उसके बाद, 11th fret, उसके बाद, 11th fret, उसके बाद, 11th fret, फ्रेट पे, दो स्रोक 13 फ्रेट पे, उसके बाद 8 फ्रेट B-String, 11 फ्रेट B-String, 10 फ्रेट B-String. आप चाहे तो प्लकिंग की जगा, स्रुबिंग भी कर सकते हैं, पिक के साथ हाथ से, इसमें क्या आप कि सबी स्ट्रिंग को आप स्ट्रोक कर सकते हैं, लेकिन जादा प्रेशर इन 3-4 स्रिंग पे रहे, F-Major, or A-Minor? A-Minor, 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 आप यहां पर G-Shop-Major पोड़ आएगा, सिर्फ इस जगा पर, A-Shop-Major, C-Major, वापस F-Major, अब यहां पर A-Minor नहीं आना, सिर्फ F-Major ही प्लेयर हुगा, C-Major, A-Shop-Major, इसके बाद 2nd lead आती है, इसमें इन दोनों उंगले को middle finger और ring finger को आप प्लेस कर लेजे, G-Sring और D-Sring पे 10th fret पर, उसके बाद D-Sring 10th fret, G-Sring 10th fret, इसके बाद B-Sring 10th fret, यह एक ही fret पर है, consecutive प्ले हो रहा है, उसके बाद 8th fret B-Sring, 8th fret B-Sring, जब 8th fret पर हम लोग stroke करेंगे, तो यह पर hammer करना है on 10th fret, उसके बाद वापस G-Sring 10th fret, उसके बाद B-Sring 10th fret, दो बार, उसके बाद 11th fret, उसके बाद hammer करना है, 10th fret पर श्रोग करके 11th fret, वापस Tate पर, उसके बाद, 8th B-Sring, 10th B-Sring, 11th B-Sring, उसके बाद 11th से 13th fret, 10th slide, 10th fret E-Sring, 10th fret B-Sring 13th fret, उसके बाद 11th B-Sring 10th B-Sring, तो गाइस, यह थे गाने के chords, गाने की lead, और आगे गाने में दो अंत्रे और हैं, जो की ऐसे ही play होने वाले हैं, जो मैंने भी बताया, F, F major, A major, G sharp major, A sharp, C, F, इसी तरह से play होने हैं, तो गाइस, I think, मैं सब कुछ बता चुका हूं, फिर भी आसा कुछ है जो रह गया है, तो आप मुझसे कमें में पूस सकते हैं, या फिर सोचल मीडिया पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पूस सकते हैं, लिंक आपको description में मिल जाएगा, और इसके अलावा में एक बहुत चल्द एक सीरीज शुरू करने वाला हूं, इसमें मैं बताऊंगा कि कोर्स फॉर्म कैसे होते हैं, नॉर्मल कोर्स, पावर कोर्स, सस्मेंड़ कोर्स, इसक्तरा, बहुत सारे बिगिनर से जो कन्फ्यूज रहते हैं, उनको समझ में या आता है कि इनके बीच में डिफ्रेंस क्या है, और कोर्स कैसे बनते हैं, या फिर हम कोर्स अलग तरा से भी लगा सकते हैं, जिसे एक A आयो हो, तो शेर करो इसे और लाइक करो, तो गाँस अगर ये वीडियो पसंद आही हो, तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेर कर देना और बहुत जल्द मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, कोई इंटरिस्टिंग वीडियो के साथ, तिल देन, keep playing, keep learning and don't forget to subscribe, भाए झाल झाल